नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj आप सभी का फिर से अपने इस YouTube channel पर स्वागत करता हूँ और आप सभी को आपके आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएँ देता हूँ। आज के इस वीडियो में हम शिक्षा सहायक सामग्री, टीचिंग सहायक सामग्री या Teaching Aids पर चर्चा करेंगे। यह टॉपिक जो है या शीर्षक जो है आपकी एलटी भर्ती परीक्षा के शिक्षण अभिरुचि के सिलेबस में भी है। इसके अलावा जो छात्र टीईटी की तैयारी कर रहे हैं या जो डीएलएड पाठ्य पाठ्यक्रम में हैं या जो बीएड पाठ्यक्रम में हैं, उन सभी के लिए ये वीडियो फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि शिक्षा सहायक सामग्री जो ये टॉपिक है ये शिक्षा से संबंधित सभी सभी जो जितने भी कोर्सेज हैं उनमें ये शिक्षण सहायक सामग्री के बारे में पढ़ाया जाता है और ये आपके पाठ्यक्रम में बिल्कुल शामिल है। ठीक है, एलटी भर्ती परीक्षा में इससे एक या दो प्रश्न अवश्य पूछे जाएँगे, इसलिए आप इस टॉपिक को बिल्कुल अच्छी तरह तैयार कर लीजिए। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हम शिक्षा सहायक सामग्री पर चर्चा करेंगे। ठीक है, यानी इसे टीचिंग एड कहते हैं। तो हम इसकी शुरुआत करते हैं, आगे चलते हैं। हाँ, तो देखिए, शिक्षा सहायक सामग्री या टीचिंग सहायक सामग्री जिसे हम Teaching Aids कहते हैं। ठीक है, अब इनके बारे में हम जानेंगे एक जनरल, एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन इसके बारे में हम जानेंगे, सामान्य परिचय। अध्यापक को अपने शिक्षण को रोचक तथा प्रभावशाली बनाने के लिए कई प्रकार के साधनों का प्रयोग करना पड़ता है। वही सा, साधन अधिक उपयोगी होते हैं जो छात्रों को सीखने के लिए अधिक अनुभव प्रदान करें, क्योंकि अपने अनुभवों से छात्र जल्दी सीखते हैं। ठीक है, तो अध्यापक को अपने अध्यापन कार्य के लिए कई आ, सारे Teaching Aids यानी सहायक सामग्रियों का इस्तेमाल करना पड़ता है, जिससे कि शिक्षण रोचक बन सके। ठीक है, आगे चलते हैं। आप देखते हैं शिक्षण सहायक सामग्री कहते किसे हैं। तो शिक्षण सहायक सामग्री से अभिप्राय उन श्रव्य दृश्य साधनों से है जिनके द्वारा छात्रों को ज्ञानेंद्रियों, आँख तथा कान को अधिक सक्रिय बनाकर उनके लिए विशेष सामग्री को अधिक सुबोध, रोचक तथा प्रभावशाली बनाया जाता है। ठीक है, तो शिक्षण सहायक सामग्री उस सामग्री को कहते हैं जिसमें जब शिक्षण कराया जाता है तो उसमें जो जितनी भी ज्ञानेंद्रियाँ होती हैं उन सबको उसमें उन्हीं ज्ञानेंद्रियों का, सभी ज्ञानेंद्रियों का शिक्षण में प्रतिभाग कराया जाता है, ठीक है। जब छात्र सीखते हैं तो जितने अधिक ज्ञानेंद्रियों का छात्र प्रयोग करते हैं उनकी स्मृति उतनी मजबूत होती है। जैसे आपने देखा और सो देखा होगा, जब हम कभी कोई फिल्म देखते हैं तो हमें फिल्म की कहानी बिल्कुल याद हो जाती है, और लेकिन जब हम कोई आ, कोई अपना चैप्टर तैयार करते हैं तो उसको हमें याद रखने में परेशानी होती है। तो इसका कारण यह है कि जब हम कोई फिल्म देखते हैं तो हम उसे देखते हैं, सुनते हैं, महसूस करते हैं, अर्थात उसमें हमारी कई ज्ञानेंद्रियाँ एक साथ काम करती हैं जो कि एक मजबूत मजबूत स्मृति बनाती हैं, ठीक है, और हमें फिल्म की कहानी याद रहती है। तो ऐसे ही सामग्रियों का अगर प्रयोग शिक्षण में किया जाए तो हम जो शिक्षण में जो हमारा पाठ्यक्रम है उसकी भी एक मजबूत स्मृति अपने मस्तिष्क में रख सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, यहाँ पर एक कहावत मैंने ली है कि कहावत है, कहावत के अनुसार एक बार देखना सौ बार सुने हुए से अच्छा होता है, ठीक है। तो आप इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर आप किसी चीज़ को देख लें तो उसके बारे में आप अच्छी स्मृति रख सकते हैं, बजाय कि आप सौ बार उसे सुनें, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, अब हम इसकी परिभाषा को देखेंगे। यहाँ मैंने दो परिभाषा ली हैं, ठीक है, क्योंकि कभी कभी प्रश्न आता है कि ये किसका मत है, ये परिभाषा किसकी, आप इसको भी देख सकते हैं। परिभाषाएं, पहला है डेंट का मत है श्रव्य दृश्य सामग्री वह है जो कक्षा में यह अन्य शिक्षण परिस्थितियों में लिखित या बोली गई पाठ्य सामग्री को समझने में सहायता करती है, ठीक है। यानी शिक्षण श्रव्य दृश्य सामग्री या सुनने और देखने की सामग्री जिसे हम कहेंगे, श्रव्य दृश्य सामग्री या सुनने और देखने की सामग्री वह है जो कक्षा में यह अन्य शिक्षण परिस्थितियों में, कक्षा में या या होना चाहिए, कक्षा में या अन्य शिक्षण परिस्थितियों में लिखित या बोली गई पाठ्य सामग्री को समझने में सहायता करती है, ठीक है। जो लिखी गई और बोली गई पाठ्य सामग्री जो शिक्षक बच्चों के सामने प्रस्तुत करता है या छात्रों के सामने प्रस्तुत करता है तो उसको श्रव्य दृश्य सामग्री से छात्रों को समझने में आसानी होती है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगली परिभाषा की ओर चलते हैं। अगली परिभाषा है शिक्षा परिभाषा कोश के अनुसार। अब देखो, शिक्षा परिभाषा कोश के अनुसार यहाँ पर परिभाषा दी गई है। सीखने की प्रक्रिया में सहायक देखने सुनने के साधन जैसे चार्ट, मॉडल, टेप रिकॉर्डर, चलचित्र या चित्र आदि को श्रव्य दृश्य साधन कहते हैं। तो ये परिभाषा ये परिभाषा थोड़ी ज़्यादा सार्थक लग रही है और सरल समझने में भी आसान है। तो शिक्षा परिभाषा कोश के अनुसार सीखने की प्रक्रिया में सहायक देखने सुनने के साधन जैसे चार्ट, मॉडल, टेप रिकॉर्डर, चलचित्र या चित्र आदि को श्रव्य दृश्य साधन कहते हैं। अर्थात ऐसे साधन जो सीखने की प्रक्रिया में सहायक होते हैं, जैसे चार्ट है, मॉडल, टेप रिकॉर्डर, चलचित्र या चित्र आदि जो कि सीखने में सहायक होते हैं तो उनको श्रव्य दृश्य साधन कहते हैं। ठीक है, शिक्षण के श्रव्य दृश्य साधन। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, अब हम इन श्रव्य दृश्य सामग्रियों के वर्गीकरण को देखेंगे। वर्गीकरण, शिक्षण सहायक साधनों का वर्गीकरण निम्न प्रकार से किया जा सकता है। अब देखो क्या किया जा सकता है, देखते हैं। पहला है प्रक्षेपी साधन यानी प्रोजेक्टिव एड्स। प्रक्षेपी साधनों में दृश्य साधन वर्ग के साधन या उपकरण शामिल किए जाते हैं, जिन्हें किसी वस्तु अथवा प्रक्रिया को पर्दे के ऊपर प्रक्षेपित चित्र के रूप में दिखाने के लिए प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार के साधन हैं। तो देखिए यहाँ पर जो प्रक्षेपित साधन है इनको किसी प्रोजेक्टर के माध्यम से एक पर्दे में प्रक्षेपित किया जाता है और उसके बाद इनकी मदद से अध्यापन कार्य किया जाता है। इसमें बच्चे किसी भी अपने पाठ्यक्रम को का कोई शीर्षक देख कर समझते हैं। ठीक है, तो इसके अंतर्गत कौन-कौन से साधन आते हैं हम देखेंगे। तो प्रक्षेपित साधनों के अंतर्गत देखिए आप इतने साधन यहाँ दिए गए हैं। पहला है फिल्म पार्टियाँ, जिसे फिल्म स्ट्रिप्स कहते हैं। मूक चलचित्र, जिसे साइलेंट साइलेंट पिक्चुरिसा यहाँ पर लिखा गया है, मूक चलचित्र है तो साइलेंट पिक्चर है। इसमें पिक्चर या P I C T U R E और उसके बाद ऐसे तो पिक्चरेसा, ठीक है, या पिक्चुरेसा या पिक्चरेसा आप कह सकते हैं। ठीक है, वैसे साइलेंट पिक्चर या पिक्चुरेसा कहना यहाँ पर आ, सही है। ठीक है, देखो मूक यहाँ पर साइलेंट शब्द दिया है, मूक, मूक चलचित्र। जैसे आप तो मूक, मूक चल, मूक चलचित्र नहीं बनता, लेकिन शुरुआत में जो फिल्में बनती थी वो मूक चलचित्र ही के रूप में ही बनती थी, क्योंकि उसमें जो स्पीकर वगैरह थे उनका विकास नहीं हुआ था। ठीक है, अगला है मायादीप यानी मैजिक, मैजिक लांटन। ठीक है, जैसे मैजिक लालटेन को तो यानी लालटेन, लालटन लिख रखा है इसको, ठीक है, मायादीप। ठीक है, मैजिक इसको लैंटर्न कहो या अंग्रेजी में तो आप इसको लैंटर्न कहो या लांटर्न कहो, उसी तरीके से कहेंगे। अगला है सूक्ष्म प्रक्षेपी। ठीक है, इसे माइक्रो प्रोजेक्टर कहते हैं। ये बिल्कुल ये थोड़ा सार्थक लग रहा है, है माइक्रो प्रोजेक्टर। और अगला है अगला है सिरोपरी प्रक्षेपी, जिसे हम कहते हैं ओवरहेड प्रोजेक्टर OHP, इसको OHP कहते हैं, ठीक है। और वर्तमान में इसका प्रयोग अधिकतम होता है, ठीक है। ओवरहेड प्रोजेक्टर, इसमें ट्रांसपेरेंसीज डाली जाती हैं और उसको दीवार में प्रक्षेपित करके बच्चों को का शिक्षण कार्य किया जाता है, ठीक है, या छात्रों का शिक्षण कार्य किया जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं, हाँ अगला देखते हैं। नंबर दो है गैर प्रक्षेपी साधन, जिससे पहले हमने प्रक्षेपी साधन पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे गैर प्रक्षेपी साधन, जिसे हम अंग्रेजी में कहेंगे नॉन प्रोटेक्टिव एड्स। देखो यहाँ पर प्रोटेक्टिव नहीं प्रोजेक्टिव होना चाहिए, थोड़ा गलत शब्द गया है। नॉन, जैसे यहाँ हमने देखा था ना, ये देखिए यहाँ हमने प्रोजेक्टिव एड्स देखा था, तो इसको नॉन प्रोजेक्टिव प्रोटेक्टिव गलत छप गया ये, तो अब इसको सही करते हैं ताकि आप लोग इसको अच्छी तरह समझें। ये नॉन प्रोजेक्टिव होना चाहिए, ठीक है, P R O J E C T I V E, non non projective होना चाहिए, ठीक है। तो गैर प्रक्षेपी साधन यानी नॉन प्रोजेक्टिव एड्स, ठीक है, इनके बारे में देखते हैं। गैर प्रक्षेपी साधन वे साधन होते हैं जो बिना किसी प्रक्षेपण के प्रत्यक्ष रूप से हमें प्रभावित करते हैं। ये साधन निम्नलिखित तीन प्रकार के होते हैं। तो देखिए गैर प्रक्षेपी साधन साधनों को प्रस्तुत करने के लिए किसी प्रक्षेपी प्रक्षेपण या किसी पर्दे की आवश्यकता नहीं होती। ये प्रत्यक्ष रूप से हमें दिखाई देते हैं और इनसे हम अपना आ, अपना अधिगम कर सकते हैं, इनसे हम सीख सकते हैं, ठीक है। तो ये कितने प्रकार के होते हैं? देखो ये तीन, ये साधन तीन प्रकार के होते हैं। अब इनमें कौन-कौन सी सामग्री देखो, पहला है दृश्य साधन यानी विजुअल एड्स, ठीक है, जिन्हें केवल देखा जा सक जा सके, ठीक है। दृश्य साधन वे साधन है जिन्हें केवल देखा जा सकता है, ठीक है, सीखने के लिए जिन्हें केवल देखा जा सके। तो इसके अंतर्गत कौन से साधन आते हैं आप देखिए, काफ़ी साधन है इसके अंतर्गत। तो दृश्य साधन साधनों के अंतर्गत पहला है मॉडल, चार्ट, चित्र, पिक्चर जिसे बोलते हैं, मानचित्र, मैप, ग्राफ, ग्लोब, ब्लैक बोर्ड, ठीक है। ये साधन ऐसे हैं जिनको केवल देखा जा सकता है और इनका शिक्षण हेतु प्रयोग चला आ रहा है और वर्तमान में भी बिल्कुल इसके बिना शिक्षण कार्य नहीं हो सकता। जैसे मॉडल है, चार्ट है, चित्र है, मानचित्र है, ग्राफ है, ग्लोब है, ब्लैक बोर्ड है, इन्हीं की सहायता से शिक्षक अपना शिक्षण कार्य करते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, हाँ आगे चलते हैं। अगला है श्रव्य साधन।
श्रव्य साधन यानी ऑडियो एड्स, ये वे साधन होते हैं जिन्हें केवल सुना जा सके, ठीक है। अब इन्हें केवल सुना जा सकता है, ठीक है, मतलब आ, सुनाने वाले साधन ये एक हार्डवेयर के रूप में होते हैं, लेकिन जो इनसे प्राप्त होने वाला जो ज्ञान है उन्हें केवल सुन के ही प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। जैसे उदाहरण इसके हैं रेडियो, जिससे जिसके आवाज़ सुनकर आप कोई भी चीज़ सीख सकते हैं, कोई भी हम सूचना जान सकते हैं, ठीक है। और अगला है टेप रिकॉर्डर। रेडियो और टेप रिकॉर्डर ये श्रव्य साधन हैं अधिगम के, ठीक है। आगे चलते हैं। अब अगला है नंबर तीन है दृश्य साधन, दृश्य श्रव्य साधन, यानी दृश्य श्रव्य साधन यानी ऑडियो वीडियो एड्स या ऑडियो वीडियो एड्स या ऑडियो विजुअल एड्स, ठीक है। ऑडियो विजुअल एड्स भी कहते हैं। ये वे साधन होते हैं जिन्हें देखने के साथ साथ सुना भी जा सकता है, ठीक है। अब देखो ये वे साधन है जिन्हें देखने के साथ साथ सुना भी जा सकता है, अर्थात इसमें हम अधिक ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग कर सकते हैं और मजबूत मजबूत स्मृति से किसी भी शीर्षक को सीख सकते हैं। अब देखो इन साधन, इन, इसके अंतर्गत कौन कौन से साधन आते हैं हम उसके बारे में जानेंगे। तो इसके अंतर्गत आते हैं आपका टेलीविज़न है, कंप्यूटर है और बोलते चलचित्र हैं, साउंड मोशन पिक्चर्स, ठीक है। तो टेलीविज़न, कंप्यूटर, बोलते चलचित्र, आजकल इन तीनों साधनों का प्रयोग शिक्षण में हो रहा है, ठीक है। जिससे हम जैसे टेलीविज़न है उससे हम कहीं दूर बैठे हुए भी किसी बड़े संस्थान का कोई लेक्चर सुन सकते हैं। कंप्यूटर से भी हम बहुत सारे शिक्षण के कार्य कर सकते हैं और इंटर आप तो इंटरनेट के माध्यम से भी हम आ, बहुत सारी नई नई जानकारियों को कंप्यूटर से प्राप्त कर सकते हैं। और इसके अलावा बोल बोलते चलचित्र हैं, इनकी सहायता से भी हम अपने किसी भी शीर्षक को समझ सकते हैं और मजबूत स्मृति से अपने मस्तिष्क में बैठा सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, अब अगला है क्रियात्मक साधन। जैसे पहले प्रक्षेपी साधन थे, फिर अप्रक्षेपी साधन बने। देखो अभी हमने सीखा ना, देखो यहाँ आप देखिए, जैसे पहले हमने प्रक्षेपी साधन यानी प्रोजेक्टिव एड्स के बारे में सीखा, उसके बाद गैर प्रक्षेपी साधन यानी नॉन प्रोजेक्टिव एड्स के बारे में सीखा, ठीक है। इसको आप देखिए, ये तो ये थोड़ा गलत है, ठीक है। उसके बाद अब तीसरा जो यहाँ पर है, उसके जो जो गैर जो गैर प्रक्षेपी के अंतर्गत हमने दृश्य, श्रव्य और श्रव्य दृश्य के बारे में सीखा, ठीक है, श्रव्य। और अब जो तीसरा आता है, तीसरा है क्रियात्मक साधन, ठीक है। ये क्रियात्मक साधन, ये एक्टिव एक्टिविटी एड्स, ठीक है, एक्टिविटी एड्स यानी क्रियात्मक साधन। अभी देखो इनके बारे में हम जानेंगे।
ये वे साधन हैं जिनके द्वारा देखने और सुनने के अतिरिक्त करके सिखाया जाता है, ठीक है। अब देखो ये वे साधन हैं जिनके, जिसमें देखने और सुनने के अतिरिक्त कोई क्रिया भी इसके द्वारा कराई जाती है, जिससे और ज़्यादा मजबूत स्मृति छात्रों के मस्तिष्क में रहती है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत कौन-कौन से साधन हैं, जैसे नंबर एक है भूमिका निभाना, रोल प्लेइंग, ठीक है। आप किसी, अगर कोई हिंदी का कोई नाटक है तो अगर उसका आप रोल प्ले कर रहे हैं, उसकी भूमिका निभाकर उसको सीख रहे हैं, तो उसकी स्मृति और ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। अगला है प्रयोगशाला में काम करना, वर्किंग इन ए लेबोरेटरी। देखो विज्ञान एक ऐसा विषय है जो बिना प्रयोगशाला के जो प्रयोगों के द्वारा बिना नहीं सीखा जा सकता, तो इसमें वर्किंग इन ए लेबोरेटरी यानी प्रयोगशाला में काम करके इसको सीखा जा सकता है। ये, ये भी क्रियात्मक साधनों के अंतर्गत ही आते हैं। अगला है संग्रहालय। संग्रहालय में बहुत सारे जो महत्वपूर्ण दस्तावेज है वो संग्रहित करके रखे जाते हैं, जिनसे भी हम अपना अधिगम को मजबूत कर सकते हैं, अपने स्मृति को मजबूत कर सकते हैं, ठीक है। अगला है भ्रमण, टूर, यानी किसी स्थान पर जाकर उस स्थान के बारे में जानना, ठीक है, वहाँ की परिस्थितियों को जानना, इसे हम भ्रमण के अंतर्गत लाते हैं। ये भी एक क्रियात्मक शिक्षा, क्रियात्मक शिक्षण से संबंधित है। अगला है प्रदर्शनियाँ यानी एग्जीबिशंस। इसमें विभिन्न प्रदर्शनियों में जैसे विज्ञान प्रदर्शनी, विज्ञान मेलों का आयोजन किया जाता है। इसके अलावा और भी विषयों की प्रदर्शनियाँ लगाई जाती हैं, जिसमें छात्र अपने द्वारा जो आ, अपने द्वारा बनाए गए या संग्रहित किए गए कोई भी प्रोजेक्ट यहाँ पर प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। इसके द्वारा भी अधिगम होता है और शिक्षण इसके द्वारा भी शिक्षण अधिगम की क्रिया कराई जाती है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब हम आते हैं शिक्षण सहायक सामग्री का महत्व, ठीक है, यानी indications line to to be set here, ठीक है, यानी शिक्षण सहायक सहायक सामग्री का महत्व क्या है, ठीक है। अब देखो इसमें पहला है अभिप्रेरणा के लिए। किसी भी कार्य को सीखने के लिए अभिप्रेरणा को आधारशिला माना जाता है। शिक्षण सहायक सामग्री अभिप्रेरणा का सर्वोत्तम स्रोत है, क्योंकि अध्यापक जैसे ही शिक्षा, शिक्षण सहायक सामग्री लेकर कक्षा में प्रवेश करता है, छात्रों में उन्हें देखने की उत्सुकता पैदा हो जाती है, ठीक है। तो छात्रों में शिक्षा, देखो ज्ञान के प्रति या सीखने के प्रति अभिप्रेरणा प्रदर्शन, अभिप्रेरणा उत्पन्न करने के लिए शिक्षण सहायक सामग्री बिल्कुल बहुत ही सहायक सिद्ध होती है, क्योंकि शिक्षण सहायक सामग्री के प्रति छात्रों में एक उत्सुकता रहती है और वे अध्ययन के लिए की ओर आकर्षित होते हैं। अगला है नवीनता। शिक्षण सहायक सामग्री के द्वारा पढ़ने के द्वारा पढ़ने के दंगों में नवीनता व विकास आता है, ठीक है, यानी पढ़ने के तरीकों में, ठीक है, तो जैसे इसको दंगों नहीं, पढ़ने के तरीकों होना चाहिए, ठीक है। पढ़ने के जो तरीके हैं पढ़ने के तरीकों में एक नवीनता आ जाती है, ठीक है, और उत्सुकता बनी रहती है। अगला देखते हैं ध्यान केंद्रित करना। नहीं, ध्यान केंद्रित करना यानी विद्यार्थियों का ध्यान केंद्रित करने वाला ही अध्यापक सफल अध्यापक है। बच्चों के मन की चंचलता के कारण शिक्षण सहायक सामग्री छात्रों का ध्यान केंद्रित करने की विधि है। देखिए, कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए और शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए छात्रों का ध्यान केंद्रित करना एक महत्वपूर्ण बात है और शिक्षण सहायक सामग्री से छात्रों का ध्यान केंद्रित किया जा सकता है, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ हाँ, अगला है शब्द भंडार विधि। शिक्षण सहायक सामग्री के द्वारा बच्चों में नए नए शब्द प्राप्त होते हैं जिनसे शब्द भंडार में वृद्धि होती है, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं, रटने की प्रवृत्ति में कमी। शिक्षण सहायक सामग्री की सहायता से विद्यार्थी रटने की अपेक्षा पाठ्यक्रम को सीखने समझने की कोशिश करते हैं, जिनसे उनमें रटने की प्रवृत्ति में, में कमी आती है, ठीक है। तो सहायक सामग्री को समझने के दौरान, समझने की कोशिश करने के दौरान उनकी स्मृति और ज़्यादा मजबूत हो जाती है, जिससे कि उनमें रटने की प्रवृत्ति में कमी आती है। अगला है विषय को रोचक बनाना। शिक्षण सहायक सामग्री द्वारा पढ़ने से विषय में रोचकता आती है कि विषय को रोचकता इससे मिलती है और छात्र इसके प्रति आकर्षित होते हैं। आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है स्थायी ज्ञान। शिक्षण सामग्री द्वारा पढ़ने से स्थायी ज्ञान की प्राप्ति होती है। अगला है समय और शक्ति की बचत। शिक्षण सामग्री द्वारा पढ़ने से समय और शक्ति की बचत होती है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास, इसमें बच्चों का दृष्टिकोण वैज्ञानिक बनता है। अगला पॉइंट, पिछड़े बालकों को सहायता। शिक्षण सामग्री द्वारा पढ़ने से पिछड़े बालकों को सीखने में सहायता मिलती है। अगला पॉइंट, निरीक्षण शक्ति का विकास। शिक्षण सामग्री द्वारा पढ़ने से बच्चों में निरीक्षक शक्ति का विकास होता है। अगला पॉइंट, विद्यार्थियों को सक्रिय बनाने में सहायक। शिक्षण सामग्री के द्वारा पढ़ने से विद्यार्थी कक्षा में सक्रिय रहते हैं, ठीक है। तो ये इतने इसके महत्व की बातें हमने की। आगे चलते हैं। अब हम इस पर कुछ अभ्यास प्रश्नों को देखेंगे शिक्षण सामग्री से संबंधित, जो कि आपके ये एलटी भर्ती परीक्षा में या डीएलएड भर्ती परीक्षा में या टीईटी भर्ती परीक्षा में पूछे जा सकते हैं शिक्षण सहायक सामग्री से संबंधित प्रश्न। तो इस पर चर्चा करेंगे। अभ्यास प्रश्न, इसमें पहला प्रश्न है श्रव्य दृश्य सामग्री यहाँ पर दिया गया है और इसके जो इनके बारे में टॉपिक, इनके बारे में विकल्प दिए गए हैं। पहला है अवबोध में सुविधा प्रदान करती है, ये भी सही है। दूसरा है अधिगमकर्ता के प्रत्यक्षीकरण को विकसित करने में सहायता करती है, ये भी सही है। अगला है अधिगमकर्ता की धारणा शक्ति को बढ़ाती है, ये भी सही है। तो इसका उत्तर होगा उपयुक्त सभी।
अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट है लिंगुआ लिंगुआ फ़ोन उदाहरण है। तो ये उदाहरण है श्रव्य सामग्री का, क्योंकि फ़ोन कैसा भी हो उसमें हम सुनते हैं, लिंगुआ फ़ोन ये श्रव्य सामग्री का उदाहरण है, ठीक है। अगला ये जो खासकर लिंगुआ फ़ोन के आजकल तो डिजिटल फ़ोन आ गए, तो लिंगुआ फ़ोन उदाहरण है श्रव्य सामग्री का, इसका विकल्प और सही है। अगला पॉइंट देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है ये निम्न है, ठीक है, यहाँ पर ये निम्न निम्न, हाँ, निम्न में से कौन सी शिक्षण की सामग्री श्रव्य दृश्य सामग्री है? ठीक है, यानी श्रव्य दृश्य जो जो श्रव्य भी है और दृश्य भी है, ठीक है। तो इसमें ये विकल्प कंप्यूटर सही है, क्योंकि अन्य जो है वो केवल कोई ये दृश्य हैं और, और ये कुछ दृश्य हैं और कुछ श्रव्य है, लेकिन जो कंप्यूटर है वो क्या वो दृश्य श्रव्य दृश्य दोनों है, तो इसका विकल्प कंप्यूटर सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है निम्न में से कौन सी शिक्षण दृश्य सामग्री है? अब इसमें से दृश्य सामग्री कौन सी है जिसको हम केवल देख सकते हैं? तो यहाँ देखिए कि ग्रामोफोन को सुन सकते हैं, एटलस है, उपरोक्त सभी या रेडियो। तो इसका उत्तर होगा एटलस, क्योंकि एटलस को हम केवल देख सकते हैं, मानचित्रों के अध्ययन के लिए एटलस का प्रयोग किया जाता है, तो इसका उत्तर होगा एटलस, ठीक है। अगर आगे चलते हैं, हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं। निबंध में रेडियो से लाभ है। अब निबंध में क्या-क्या लाभ है, ठीक है, तो निबंध में लाभ क्या-क्या देखते हैं। पहला है रेडियो द्वारा एक ही समय में कम व्यय करके अधिक से अधिक लोगों को जागृत किया जा सकता, सही है। शैक्षिक उद्देश्यों की पूर्ति के साथ साथ यह प्रसारण छात्रों का मनोरंजन करने में भी सहायक है, ये भी सही है। अगला पॉइंट, रेडियो प्रसारण से अध्यापक स्वामी ज्ञान प्राप्त करते हैं, ठीक है, तो ये इसमें इसका विकल्प होगा उपरोक्त सभी, ठीक है, इसका विकल्प होगा उपरोक्त सभी, ठीक है। तो यहाँ मैंने कुछ पाँच प्रश्न भी लिए हैं जो कि श्रव्य दृश्य सामग्री से संबंधित आपके पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा भी आप अगर इस वीडियो को देखेंगे तो लगभग आपके प्रश्न आप इसमें कर लेंगे, ठीक है। तो ये वीडियो तो इस आज की इस वीडियो में इतना ही। तो आप इस वीडियो को बार-बार देखिए, इनके प्रश्न के प्रश्नों को दोहराइए, ठीक है। तो आप इस वीडियो को अगर बार-बार देखेंगे तो आपका श्रव्य दृश्य जो श्रव्य दृश्य सामग्री वाला टॉपिक एलटी भर्ती परीक्षा में या टीईटी भर्ती परीक्षा में या बीएड में या डीएलएड में, ये आप इस इससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी, ठीक है। तो आप इस वीडियो को बार-बार देखिए जिससे कि आपके आप ये जो टॉपिक है आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आप इसको बार बार देखिए और इसके बारे में बिल्कुल आप इनको दोहराइए और कंठस्थ कर दीजिए। इससे आपका, आपके दो या तीन प्रश्न अवश्य पूछे जाने हैं एलटी भर्ती परीक्षा, ठीक है। तो अगर ये आपको आ, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा और आपके लिए फ़ायदेमंद सिद्ध होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो आप तक तुरंत पहुँचे। बाकी आप अपने संघर्ष को जारी रखिए, अपने मेहनत को जारी रखिए और आपके इस संघर्ष में मैं आपके साथ में हूँ। तो बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने अध्ययन को जारी रखिए। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। बाकी की जानकारी अगली वीडियो में। नमस्कार।